नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि coravas fb tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, coravas fb tablet को कैसे लेना चाहिए और coravas fb tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि coravas fb tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। कोरावास एफबी एक ब्रांड नेम है। coravas fb tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। coravas fb tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन अटोरवेस्टेटिन और फिनोफाइब्रेट होता है। coravas fb tablet का उपयोग शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करने के लिए किया जाता है। coravas fb tablet शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करती है और शरीर में गुड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को बढ़ाती है। बैड कोलेस्ट्रॉल को एलडीएल या लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं और गुड कोलेस्ट्रॉल को एचडीएल या हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं। इसके अलावा coravas fb tablet ट्राइग्लिसराइड्स के लेवल को भी कम करती है। ट्राइग्लिसराइड्स फैट की ही एक टाइप है जो ब्लड में पाई जाती है। शरीर में कोलेस्ट्रॉल का लेवल अधिक होने पर शरीर की नसों में धीरे-धीरे कोलेस्ट्रॉल जमा होने लगता है, जिसकी वजह से नसों में ब्लड का सर्कुलेशन कम होने लगता है। ब्लड का सर्कुलेशन कम होने की वजह से दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। coravas fb tablet शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करती है, जिसकी वजह से दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने का जोखिम कम हो जाता है। जिन व्यक्तियों को पहले कभी दिल का दौरा पड़ चुका है या लकवा लग चुका है, ऐसे व्यक्तियों में आगे दिल के दौरे या लकवा लगने के जोखिम को कम करने के लिए भी डॉक्टर coravas fb tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। यदि आप अपने शरीर में कोलेस्ट्रॉल के लेवल को अच्छी तरह से कम करना चाहते हैं तो आपको coravas fb tablet को लेने के साथ साथ कम कोलेस्ट्रॉल वाली डाइट लेनी चाहिए और घी व ज्यादा तेल से बने भोजन को खाने से बचना चाहिए। इसके अलावा रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि coravas fb tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। वैसे coravas fb tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, लेकिन coravas fb tablet को खाना खाने के बाद लेना ज्यादा अच्छा होता है। coravas fb tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना रिकमेंडेड होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर coravas fb tablet को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में coravas fb tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन 2% से भी कम व्यक्तियों में coravas fb tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, बदहजमी, शरीर में कमजोरी व थकान होना, नाक से खून आना, पेट से गैस निकलना, कब्ज और कुछ व्यक्तियों में दस्त होने की समस्या भी हो सकती है। कोरावास एफबी टैबलेट की वजह से ब्लड शुगर लेवल अधिक हो सकता है। कुछ व्यक्तियों में कोरावास एफबी टैबलेट की वजह से लिवर डैमेज भी हो सकता है। इसके अलावा coravas fb tablet की वजह से शरीर की मांसपेशियों में दर्द, जोड़ों में दर्द और कमर में दर्द आदि साइड इफेक्ट्स भी coravas fb tablet की वजह से हो सकते हैं। अगर आपको coravas fb tablet को लेने के बाद शरीर की मांसपेशियों या जोड़ों में बहुत तेज दर्द होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण रैब्डोमायोलिसिस के भी हो सकते हैं। रैब्डोमायोलिसिस एक ऐसी कंडीशन है जिसमें मांसपेशियों के टिश्यू डैमेज हो जाते हैं। मांसपेशियों के टिश्यू डैमेज होने की वजह से मांसपेशियों से मायोग्लोबिन नाम का एक प्रोटीन निकलता है जो ब्लड में मिल जाता है, जिसकी वजह से किडनी भी डैमेज हो सकती है। वैसे रैब्डोमायोलिसिस होने की संभावना बहुत ही कम होती है, लेकिन कुछ व्यक्तियों में coravas fb tablet की वजह से रैब्डोमायोलिसिस भी हो सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि coravas fb tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लिवर की कोई बीमारी होने पर coravas fb tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए coravas fb tablet का सेवन करना सुरक्षित नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर की सलाह के बिना coravas fb tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका coravas fb tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।